जहीं साथियो मैं दिली से अलका लांबा आप सभी का स्वागत है वही उमी देख बार फिर कि आप सभी अपने घरों के अंदर होंगे परिवार के साथ होंगे पुरी तरह से सुरक्षेट होंगे आज जो मैं मुद्द लेकर आई हूँ वो काफी बवाल उसने खड़ा किया यह आप करिएगा मैं आपके साथ यह मामला चर्चा करके छोड़ दूगे यह मत आपका होगा कि आप इसको कैसे देखते हैं बात आती है कि देश में करूना महमारी सिर्फ खाली भारत ही नहीं पुरा विश्व इस महमारी की चपेट में है इस समय और हम लोग बार बार बा कि ब्रस्टाचार भी नहीं होना चाहिए क्या वो कहेंगे कहेंगे तो कहिए कि राजनीती करने वाले राजनीती चोड़ देंगे लेकिन राजनीती ना करने वाले यह कहना शुरू कर दे कि ब्रस्टाचार भी नहीं होना चाहिए इस समय पर मुनाफ़ा खोरी छोड़ देन जी हाँ China की कंपनी है जिसका नाम है जोनफो राइध चीन की कंपनी से पाँच लाख टेस्टंग किड्स सर्कार ने लिए सरकार ने एक आया तक ऐक आया तक को न्यूक्त किया और उस आया तक ने वो जो चीन के इस companies से हमारी यह testing kit लिए ऑर आया तक का नाम है matrix labs, matrix labs, दिहां से याद रखियेगा इस शब्दों को, matrix lab आया तक है, अब तीसरा कोन है चीन के company, वोड़फो आयातक मैट्रिक्स लाएबं तीसरा विचूलिया कहते हैं जिसको उन्होंने नाम दिया वित्रक ये वित्रन करेगा वित्रक का नाम है कंपनी का नाम है रियर मैटाबॉलिक्स तीसरा अब चोथा को नहीं चोथा है हमारा जो जिसे ये पांच लाग टेस्टिंग क किट हम दी जा रही है वो है भारतिये चकित्सा अनुसंधान परिशद यानि की ICMR इंडियान कॉंसिल ओफ माडिकल रिसर्च भारत सरकार की अपनी कंपनी है चाइना से इस कंपनी को टेस्टिंग किट जो है संस्थान को भारतिये कित्साइन के ICMR को दी जानी है किट की कीमत कितनी है चाइना ने कितने में उस जो आयातक है उसको किट पेची प्रती किट पांचला किट है प्रती किट 245 रुपए 245 रुपए में इस आयातक ने चींग के उस कंपनी से खरीद ली बात ख़तम अब बीच में कोन आ रहा है वित्रक आ रहा है वित्रक किसने तै किया भारत सरकार में तै किया और ये भी तै कर दिया कि वित्रक सर्व यही रहेगा कोई वित्रक नहीं करेगा भारत में जिसको भी आयात कर रहा है वो करिये लेकिन वित्रक बिचोलिया एक याद मिरेगा वो यह है आया तक अब बवाल कहां हुआ बावाल का पता कैसे लगा फ्रस्टाचार है या नहीं है और जो 245 रुपे की कि चाइना से ली गई वो 600 रुपए जी हाँ 355 रुपए अधिक की वो केट ICMR को हमारा जो भारतिये चकितसा अनुसान परिश्यद है बारत सरकार का उसे बेची जा रही है मामला पोचा हाई कोट में दिल्ली हाई कोट में क्यों पोचा दिल्ली हाई कोट के अंदर क्योंकि आयातक ने आयात रोक दिया क्यों रोका गया उसने बोला वित्रक ने मेरे पैसे रोक लिए वित्रक ने का ICMR ने इंडियन कॉंसिल ओफ मादिकल रिसर्च ने मेरे पैसे रोक लिए, ये क्यों एक दूसरी के पैसे रोक रहे हैं, प्रभाव किस पे आ रहा है, टेस्टिंग रोक गई है, टेस्टिंग नहीं हो पा रही है, किट पांच लाग का वायदा था, और जो भारतिय अनुसंधान परि अनुसर्टिंग नहीं उतरती है, मैं टेस्क लगातार इन ऐसे कर रहा हूं, तो अलग लग तरह के टेस्स दाज पैसे है, तो प्लाग के टेस्ट आते हैं, उसी चाइनिस किट से दुबार रब टेस्ट करता हूं, तो वह दो नेगिटिव हो जाता है, किट खरी नहीं हो उत पारियर गुनवत्ता की मात्रा में के पैमाने पर पांच प्रतिशती कामियाब हो पारी है ये चाइनिस किट आप समझ रहे हैं समझिएगा ICMR ने वित्रक का पैसा रोका वित्रक ने आया तक का जो है वो पैसा रोक लिया और आया तक ने किट देना रोक दिया चाइना को पूरा पैसा मिल गया पांच लाख किट का प्रति किट दो सो पैंतालिस रुपे के इसाब से उसका भुपतान हो गया वो कहता है तुम भार में तुम जो मर्जी करो तोमारी भारत सरकार भी मेरा कुछ नहीं बेगाड सकती तुम आप की चीन की कमपनी पर गुद मैं कर रही है कि आप की चीन की कमपनी 59 रूपई प्रती किठम से मांगा हमारे भारत के आयातक ने उसे पूरा पैसा दिया, लेकिन किट की गुनवत्ता, किट टेस्ट के पैमाने पर फेल हो रही है, ये तो दोखा दड़ी है, इसे कैसे भारत बरदाश कर सकता है, लेकिन भारत बरदाश्ट, सरकार भारत सरकार बरदाश्ट इसको कर रही है, कोट में मामला पोचा, कोट म आया तक को पैसा नहीं दिया है कोट ने का कितने रबे की बेच रहे हैं उसने का मैने 245 की सरकार से ली थी चीन से ली थी और जो विद्रक है वो सरकारी संस्था को 600 रुपई में बेच रहा है कोट भी हैरान हो गई और कोट ने का नए यह गलत रेट है आप अधिक से अधिक 400 रुपे की एक किट को बेच सकते हैं पर इन पांच लाग किट पे ये का लागू नहीं होगा ये पांच लाग किट जो प्रती किट 245 रुपे वो 600 पे ही अब ICMR भारतियन संथान चक्राइशा को खृदना होगा क्योंकि ये तै हो जोका है बहुत बढ़िया लेकिन किट तो सही दीजिए जिए नहीं दी जारी भ्रस्टाचार है यह नहीं है कौन मुनाफ़ा कमा रहा है यह आपको देखना है यह वाटरा कॉंग्रस करके चैनल का आज किट रख है जो 600 रुपे में 245 की किट बेच रहा है और किट भी मैमानों पे करें कहीं किसी का नाम नाम बोलूं यह वाटरा कॉंग्रस से द्यान हटानी की कुशिश इसलिए कि कोई ना कोई शाह का बेटा इसमें शामिल है और मोटा मुनाफ़ा अथारा करोड का मुनाफ़ा इस एट डिल से वो कमा रहा है मैं नहीं कहीं आप चांच करिए कि चिन्नाई में 50,000 किट का जो ओर्डर मिला है वो किस शाह की कमपनी को मिला है इसी 5,000 किट में से 50,000 किट जो है वो चिन्नाई जानी थी जो नहीं जा पा रही है क्योंकि आयातक को पैसा नहीं मिल रहा है और किट गुनवत्ता में फेल हो शरम नहीं आती इने, घिन नहीं आती इने, लोग मर रहे हैं, हम टेस्टिंग टेस्टिंग की डिमांड कर रहे हैं, बहुत से ओर भी देश हैं, जिसमें साउथ कोरिया का भी नाम लिया जा रहा है, उनकी किट बड़ी काम्याब इरोप में हो रही हैं और दूसरे देशों में लेकिन क्या मजबूरी है कि आपको चीन की इसी एक कमपनी से एक ही आयात एक ही वित्रक के द्रू पूरे देश में ये किट 600 रुपे प्रती किट के हिसाब से परिद कर बातने का आदेश दिया क्यों दो 4 पंदस वित्रक नहीं हो सकते भी बड़ा देश्य ने 130 करोड़ का देश है वित्रक तो बहुत होने चाहिये थे आयात तक है तो वित्रक भी होने चाहिए ते नहीं आयात आप कर लीजिये चेन से लेकित वित्रक के ड़ाएगा यहाँ प्रस्टाचार साफ होता बारत की सरकार चुप क्यों है भारत की सरकार चुप क्यों है भारत कि सरकार भारती ये अनुसंदान, चकित सक अनुसान परिश्य तो भर सरकार का है न, सरकारी है न, पांच लाग किट का तो इन्हों ने किया था, 600 रुपे पे ये खरीद रहे थे, गुन्वत्ता में फेल ये बताते हैं, तो क्यों नहीं कारवाई होनी चाहिए, खामुष क्यों है आप खामुष क्यों है, मैं आप सभी से कौंगी, हम राजनिती नहीं करेंगे, पर हम प्रस्टा चाहर भी नहीं होने देंगे, और ना इस प्रस्टा चाहर पर हम चुप बैठेंगे, हम बिल्कुल लगातार, हम आज भी कहते हैं, टेस्टिंग किट की जरुरत है, कोट ने अगर दिली हाई कोट को 400 रपे में भी, आप कितना मुनाफ़ा कमाते हो, 60 परतिशत, कोट कहती है कि 245 की किट को आप 400 रपे में भी बेचो, तो 60 परतिशत मुनाफ़ा है, बस बहुत है, लेकिन, लेकिन, IC, MR, Indian Council of Medical Research, भारस सरकार को लगता है, 600 रपे ठीक है, और उस किट के है, तो मैं आप सभी से कहूंगी, शरम आनी चाहिए, ना खाऊंगा, ना खाने दूंगा, खा भी रहे हैं, और खिला भी रहे हैं, और चुपी भी बनाई हुए हैं, मैं आप सभी से कहूंगी, आवाज उठाईए, 21 करोड रुपए का, जो चाइना से हमने माल खरीदा, वो आदा बेच दिया है, आदे की मांग है, लेकिन अब फैसला कर दिया गया, कि किट की गुनवत्ता सही नहीं है, इसलिए उन्होंने उसे खरीदने से माना कर दिया, तो अब च्या होगा, अब तो टेस्ट नहीं हो रहे हैं, त्योंकि किट जो खरीदी गई हैं, 600 रुपे प् करने का था, उसमें अगर किट नहीं करी देंगे, तो क्या होगा, टेस्ट नहीं होंगे न, फरक इसको पड़ेगा, उन्नेताओं को, उनायातकों को, उन्द भारे सरकार, चाइना सरकार, उस चीन की कमपनी को, उन नहीं, फरक आपको रहे हो पड़ेगा, जो खरोना से किट 245 रूपए खरी दी गई जिसे भारत की ही इंडियन कॉंसिल ओफ मैडिकल रिसर्च भारतीय चकित्सक अनुसान परिशत को 600 रुपए प्रती किट 30 करोड में समझोता हुआ किट गुनवत्ता में पूरी तरह से फेल हो गई हैं। भारत सरकार्ट ने अपने नियों में बत तब्दिली करते हुए एक ही वित्रक को आयातकों से किट लेकर वित्रन का जो है वो आदेश दिया है। पीम केर फंड में आप और हम बहुत भारत के लोग अपनी गाड़ी मैनत इमानदारी की कमाई देश के साब में समस्या आखड़ी हुए और सबको मिलकर लड़ना ये सोचकर दान दे रहे हैं। लेकिन पीम केर फंड में कितना धान आया, किसने दिया, कहां खर्चो रहा है इसकी जानकारी देने से पीम मोने और पीम केर फंड की जानकारी खिन्यों में जो है ये मनाई करतीगे। किसे तरह की कोई जानकारी किसी को भी नहीं दी जाएगी। वो उस पे नहीं खरी नहीं उतर रही है टेस्टिंग के पैमानों पर लेकिन भारत की सरकार खामोश बैठी हुई है, चीन ने कह दिया है कि ये भारत सरकार ने चाइना की सरकार से कित नहीं करी दी इसलिए उसकी जवाब देन नहीं है, भारत जाने और वो चीन की कंपनी ज चुका है पूरा का पूरा और उन्होंने कह दिया है कि हम अपनी बात पे वोल्फो बायोटेक अपनी बात पे खड़ा है कि हमने तो किट गुनवत्ता से सही दी है, आपको टेस्ट करने नहीं आते होंगे, तो मैं आप सभी से कहूंगी ये ब्रस्टाचार है ये नहीं है, ये मुनाफ़ा खोरी कमाने का समय है या क्या है अगर हाई कोट में आया तक और वित्रक का ये मामला ना पोचा होता तो शायद आपके और हमारे सामने भी ये सच्छाई ना आया होती कि इस समय भी जब देश माहमारी से जूज रहा है टेस्टिंग के जरूरत है टेस्टिंग वित्रक जो है वो कमाने का कमा रहा है और मैंने आप से कहा कौन-कौन इसमें शामिल है इसका खुलासा होना बेहर जरूरी है क्योंकि आयात बहुत लोग कर रहे हैं लेकिन समझ नहीं आ रहा है कि चाइना से हम आयात तो कर रहे हैं बहुत भारत की कमपनिया है चीनी की कमप सत्ता में बैठे होए बड़े बड़े नेता, नेताओं के बच्चे, बेटे, समझ रहे हैं, यह आपका जरिया है, उस वित्रक तब पोचने का, वित्रक की कमिशन, नेताओं के बच्चों की कमिशन, तै करने के बाद, तै करने के बाद 245 की किट को 600 रुपए में, सर्कार का था क्यों हमिशना कोट में लोगों कुछ याकर लड़ना संगश करना पड़ता है अन्याय जब होता है। क्यों मारा सरकार ने शुरू में ही टेस्टिंग के जो rate यह तेस्टिंग कित यह कियो नहीं rate यह कर लग कर दिये और यह कॉंपनी कर रहे हैं, क्यों भारत सरकार सीधे आयात करके सीधे एक वित्रक यो आपका हर राज्ये का हर मुखे मंत्री वित्रक होना चाहिए था भारत सरकार को गुनवत्ता की जांच करते हुए किट्स लेनी चाहिए थी चाहिए वो सरकारों से ले चाहिना की सरकार या दूसरे देशों की सरकार य ही राज्यों के मुख्यमंत्री होने चाहिए थे सीधा हस्पतालों में ये टेस्टिंग किट समय पर पहुंचनी चाहिए थी लेकिन आज भी देख रहा है एक बर पांच लाग किट बताते हैं कि चाइना से भारत के लिए चली थी हवाई जाज में चढ़ा दी गई थी लेकिन चाइना से भारत आने की बताएं वो पांच लाग टेस्टिंग किट गलती से हावाई जाज हवा बहुत तेज थी इतनी तेज हवा थी कि वो चाइना से पांच लाग किट भारत के लिए लेकर चला लेकिन हावाई इतनी तेज थी कि वो जाज अमेरिका में जाकर उतरा और जहां के बोलो, गल्ती हो गई, यह जहां तो चाइना से भारत जाना था पाशला पिस्टिन के ले कर, यह तो अमेरिका उतर गया, गल्ती हो गई हम से, चलिए कोई बात नहीं, गल्ती हो गई, उसे एंगे, वहां पेस टेक-उफ करें अमेरिका से चाईना, हिंदुस्तान आई पुरकि देरी हो रही है लेकि नहीं नहीं वो तो समान भी उतर गया वहाँ पर वित्रन भी हो गया वहाँ पर फिर वहाँ की कमपनी ने का अच्छा चलिए हम अब दूसरा आपको shipment भेजते हैं ये गलती थी या इसके पीछे कोई खेल था और अब जो बांच लाख किट आ रह है हम राजनीती नहीं करेंगे लेकिन हम भ्रस्टाचार भी नहीं करने देंगे और जो ही कहते हैं राजनीती ना करें कहने से बहतर होगा कि आप राजनीती ना करें कहने से बहतर होगा चिक चिक कर चिला कर सोती सरकार को जगाएं उसके नारों को याद दिलाएं कि ना किट के उपर कमाया जा रहा है जो लोगों की जान पर इस समय बन कर आई है जिसके सबसे ज़्यादा ज़रूरत है और सही किट पे भी मुनाफ़ा नहीं कमाया जा रहा है जो किट फेल हो रही है गुनवत्ता में फेल हो रही है उस पे कमाकर इससे बड़ा फरजी वड़ा धोक चुलियों को बचाने के प्रियास कर रहे हैं साड़े 3000 से अधिक मेरे फेस्बुक के साथ ही इस लाइफ बढ़ हैं आप सभी कता ही दिल से धन्यवाद करती हूं उठाइए इन आवाजों को बुलंद रखिए यह लड़ाई आपकी और हमारी है और पुरे देश को लड़ना औ लेकिन जहां पर हमें लगेगा धांदली हो रही है, मनोफे खारी है, भस्ता चार हो रहा है, सरकार खामोश है लोगों की जिंदगियों के साथ खिलवाड किये जा रहे हैं आपको और हमें बोलना होगा आपको और हमें बोलना होगा हम को हिंसक होकर नहीं बोल रहे हैं हम गांधी वाधी तरीकों से बोल रहे हैं हम गोट से वाधी तरीके नहीं अपना रहे हैं हम बंदू गोली नहीं उठा रहे हैं हम गांधी वाधी तरीकों से इस बात को अपने अपने माध्यम से उठा रहे हैं उमीद करती हूँ आप ये वीडियो शेर करेंगे और जाते जाते वही एक रिक्वेस्ट आप सभी से कहोंगी घरों में रहेगा तीन मई को लोगडाउन खतम हो जाएगा दस दिन के करीब लगभग रहे गए है हो सकता है लोगडाउन को बढाया दी जाए यह फैसला आपको और हमें नहीं यह फैसला भारत की और राज्यों की सरकारों को मिलकर बैट कर करना है स्थिति और हालात का जाइजा लेकर करना है कि लोकडाउन खतम किया जाए, लोकडाउन बढ़ाया जाए, लेकिन जो भी फैसला किया जाएगा, मुझे पूरी उमीद है, आप और हम पूरा देश, 130 करोड को फैसलों के साथ, यूही खड़ा रहेगा, जैसे हम पिछले एक डिट महीनों से खड़े हुने हैं, आप सभी क् भी शुबकान नहीं, जै हिंद, जै भारत